Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो मैं शुरुआत कर रही हूँ शाम के साढ़े छः बजे का टाइम है। मौसम देखिए कितना बढ़िया, कितना साफ़ है, बहुत अच्छा लग रहा है मौसम, बारिश जैसा किया है। और मैं आपसे अब मिल रही हूँ नौ बजे। हस्बैंड आ चुके हैं, जैसे मैं शावर लेने के लिए गई वैसे हस्बैंड आ गए थे। तो बच्चों ने दरवाज़ा वगैरह खोला तो मैंने हस्बैंड के लिए चाय रख दिया है। और यहाँ पर हम बिस्किट ले लेंगे नाश्ता के लिए, क्योंकि ना ये बहुत ज़ोर की भूख लगी है, तो हम सब मिलके बिस्किट खाएंगे, जैसे कि हस्बैंड, मैं, बच्चे सब। और हस्बैंड के लिए चाय मैंने रेडी रख दिया है, तो चाय को छान लेते हैं और जा रहे नाश्ता करने। और ये वाला टाइम गैस नौ बज गया है, तो बेबी का जो मिल्क है उसे भी मैं गर्म कर दूँगी। और देखिए दिन के कुछ पौधे हैं जो मैंने बीच में कुछ कुछ शूट किए थे मम्मी के यहाँ के। और ये गाइस इसे छाछ कहते हैं, ये छाछ है, हम लोग तो मट्ठा कहते हैं। तो मैं इसकी ना कुछ रेसिपी जो है आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने हरी मिर्ची वगैरह साफ़ कर लिया, यहाँ पे मैंने कुकर ले लिया, राइस ले लिया, चावल को जो है धो लेंगे और गैस पे रख देंगे। खाना मैं सिंपल सा बनाने वाली हूँ, आलू करेला की भुंजिया बनाने वाली। तो मैंने करेला ले लिया, अच्छा से साफ़ कर लिया। एक जो करेला है वो ख़राब हो गई थी, अंदर से गली हुई, एक बढ़िया निकली। तो मैंने दो आलू लहसुन वगैरह अच्छा से मतलब धो धा कर ले लिया है, उसे हम बारीक कट कर लेंगे। यहाँ पे फूल देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो गाइस सिंपल सा आज मैं डिनर बना रही हूँ, जैसे कि हम लोग ना मट्ठा कहते हैं छाछ को, तो मट्ठा की कढ़ी बनाएंगे। राइस हमारी हो चुकी है, तो हम यहाँ पे कट कर लेंगे करेला आलू, सारी चीज़ों को कट कर लेंगे जो भी हमें भुंजिया के लिए चाहिए। तो मैं करेला आलू की ना भुंजिया ही बना रही हूँ, जो कि बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो गैस को मैंने ऑन कर दिया, कढ़ाई में ले लिया मस्टर्ड ऑयल, यहाँ पे जीरा राई ऐड कर देंगे, कटी हुई लहसुन ऐड कर देंगे। उसके बाद जो है हमारा जो कट किया हुआ मतलब करेला आलू है उसे भी ऐड कर देंगे हम, और अच्छी तरह भूनेंगे, मिक्स करेंगे। तो सिंपल सा डिनर है, राइस, आ, करेला आलू की भुंजिया और मट्ठा, तड़का लगाया हुआ मट्ठा, हम मट्ठा ही कहते हैं। तो इसे ना हम भुंजिया को अच्छी तरह भूंज लेंगे। बहुत लोग ना इसे सब्जी भी कहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ तो भुंजिया ही कहा जाता है बिहार में। तो स्वाद अनुसार मैंने नमक और हल्दी ऐड कर देंगे यहाँ पर। इसके बाद ना हम इसे अच्छी तरह मिक्स करके ढक के रख देंगे पकने के लिए। और हमारी जो भुंजिया है गाइस पाँच मिनट में हो जाएगी रेडी। यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची ऐड कर दिया है। जब मैं हरी मिर्ची कट कर रही थी तो इसमें से दो तीन ना हरी मिर्ची ख़राब भी हो गए थे, तो मैंने बीच से फाड़ कर चेक कर लिया है। तो देखिए हमारी जो भुंजिया है बनके रेडी हो गई है। बहुत ही सुंदर टेस्टी सा है, दिखने में जितना अच्छा लग रहा है खाने में भी उतना अच्छा है। आप लोग ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोग नहीं खाते तो इस तरीके से बना के ज़रूर खाइएगा। ये सब ना बिहारी खाना है गाइस, हमारे यहाँ बिहार में इसी टाइप का बनता है। तो भुंजिया रेडी है, गैस को ऑफ कर देंगे। और देखिए मैंने जो धान लगाया था वो हो गई, देखिए कितना सुंदर हो गया है। और मैंने धनिया भी लगाया था गाइस, वो धनिया जो है बारिश आई ना तो सब बह गई, सब पानी के साथ बह गई।
तो बच्चा तो कुछ नहीं, सिर्फ ये धान बचा है और एक सरसों ही बचा है। तो सरसों तो आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा ही होगा। तो देख लीजिए धान भी बहुत बढ़िया से हो गई है। बस मैंने ऐसे ही शौक शौक में लगा लिया है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और ये जो पौधा है, मैं आप लोगों से बहुत दिन से बता रही हूँ कि इसका कुछ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, लेकिन नहीं हो पा रहा है। लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि इसकी जो रेसिपी है मैं बहुत जल्दी आप लोगों से शेयर करूँगी। तो मैंने यहाँ पे ले लिया तड़का पैन, मस्टर्ड ऑयल, इसमें जीरा, राई, लहसुन ऐड कर देंगे, कड़ी पत्ते, हरी मिर्ची, नमक वगैरह सब कुछ ऐड करके हम ना मट्ठा को छौंक देंगे, जिसे कि आप लोग छाछ भी कहते हैं। तो हमारी ना तड़का वाली जो छाछ होती है ना गाइस, बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरीके से आप ना छौंक कर तड़का लगा कर खा कर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो गाइस ऐसा मज़ा आया था, जो रात का डिनर था वो इतना बढ़िया बन चुका था, इतना बढ़िया बन चुका था। मेरे हस्बैंड को ना ये सारी चीज़ें बहुत पसंद है खाने में, मुझे कम पसंद है मट्ठा मतलब खट्टा वगैरह, लेकिन अब मैं धीरे धीरे ना मैं भी खट्टे वगैरह खाने लगी हूँ। तो हमारा मट्ठा रेडी है, खाना भी रेडी है, तो चलिए हम डिनर लगा लेते हैं। तो हमारा प्यारा सा डिनर है, प्यारा सा सुंदर सा और बहुत ही टेस्टी वाला डिनर है। तो गाइस आप लोग भी ना इस तरीके से बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए, बहुत ही अच्छा लगता है। ये हमारा डिनर है, सिंपल सा लेकिन बहुत ही टेस्टी। देख लीजिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में, खाने में भी उतना ही सुंदर है। तो हमारी प्लेट रेडी हो गई, हम जा रहे हैं डिनर करने। आप लोग भी आइए हमारे साथ डिनर कीजिए। अब मैं आपसे मिल रही हूँ मॉर्निंग। तो बेबी उठ चुकी है, बेबी के लिए मिल्क और मैंने खुद के लिए भी मिल्क ले लिया है। आदित्य सो रहा है तो उसे सोने देते हैं। उसके बाद जो है हम ना नाश्ता वाश्ता करके जाएंगे मम्मी के घर, क्योंकि वहाँ पे मुझे शूटिंग करना है बहन का, उससे कुछ रील्स बनाने हैं। तो देखिए मैं आ चुकी हूँ मम्मी के घर। ये, ये जो बिल्ली है ना, पता नहीं कहाँ से लड़ jhagad kar aai हुई, बहुत थकी हारी बिल्ली लग रही है, ज़रूर ये झगड़ा करके आई हुई है। तो मैं आ गई हूँ यहाँ पर, जहाँ पे मेरी बहन का ना शूट होने वाला है। मैं मतलब यहाँ खेत साइड आ चुकी हूँ। तो बहन अपना रील्स बगा-, सॉरी रील्स बनाने की तैयारी में है, तैयार होकर आ चुकी है। तो हम लोग आगे बढ़ेंगे, अब बहुत सारा रील्स वगैरह बनाएंगे। और यहाँ की व्यू देखिए, बहुत ही सुंदर व्यू है। ये साइड बहन जो है शूटिंग करेगी, मैं ही उसका शूट करती हूँ। सारे वीडियोस जो है शूट करना होता है तो मैं ही करती हूँ, टाइम जब भी मिल जाए तब। तो देखिए कितना अच्छा व्यू आ रहा है। और यहाँ पे कुछ जंगली फूल भी है, ये वाइट वाली बहुत अच्छी लगती है तो मैंने ले लिया था जूम करके। और ये रेड वाली भी बहुत अच्छी लगती है। तो गाइस यहाँ से हम लोग ना अब आ, चल पड़ेंगे घर की ओर, क्योंकि बहुत ज़ोर की भूख लग चुकी है। तो हमें नाश्ता वाश्ता मतलब सॉरी लंच करना है, तो हम लंच करेंगे। हम आ रहे हैं घर। इसे देखिए ये बहुत थक चुकी है। Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो गाइस हम लोगों ने लंच वगैरह कर लिया है, रेस्ट भी कर लिया है। अब मैं आप लोगों से लेने वाली हूँ अलविदा। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से अगली व्लॉग में। Bye bye.